हेलो गाइस, कैसे हैं आप? सब्सक्राइब करें रश्मि व्लॉग यूट्यूब चैनल और बेल आइकन प्रेस करें हमारी नई नई रेसिपीज़ देखने के लिए। आज मैं आपके आपको बताऊंगी नॉर्मल गेहूं के आटे से मालपुए कैसे बनाएं। मालपुए देखते ही मुंह में पानी आने लगा ना, क्यों नहीं आएगा, क्योंकि बारिश का मौसम चल रहा है और बारिश के मौसम में गर्मा गर्म मालपुए खाने को मिले तो बस खाने का मज़ा ही कुछ और होता है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। और हमारी वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और आप भी बनाइएगा। गेहूं के आटे के मालपुए बहुत ही टेस्टी बनते हैं। ना आपको सोडे की ज़रूरत होगी, ना आपको मिल्क पाउडर की ज़रूरत तो होगी। यहाँ पे हम बना रहे हैं गेहूँ के आटे से, तो मैंने एक कप गेहूँ का आटा लिया है और एक चौथाई कप सूजी ली है। सूजी आप कोई सी भी ले सकते हो, मोटी बारीक जो भी आपके पास में है ना उसका यूज कर सकते हो। और एक से डेढ़ कप के लगभग हमें दूध की ज़रूरत होगी। तो एक कप हम दूध लेंगे और आधा कप मैं मलाई ले रही हूँ, क्योंकि जो गाढ़ी गाढ़ी मलाई होती है ना घर पे इकट्ठी की हुई होती है, तो उस मलाई का हम यूज़ करेंगे। तो आप देख सकते हो ये जो मलाई है ना बिल्कुल एकदम मोटी मलाई है और उसी मलाई का मैंने यूज किया है। थोड़ा सा हम डाल देते हैं शुगर, तो लगभग आधा चम्मच मैंने शुगर डाल दिया है और शुगर को भी पिघला लेंगे और बैटर को भी अच्छे से तैयार कर लेंगे। अभी देखिए एक कप दूध में थोड़ा सा बैटर जो है ना आ, टाइट लग रहा है, तो मैं इसे थोड़ा सा गीला करूँगी। तो इसके लिए मैंने लगभग एक चौथाई कप दूध और डाल करके अच्छे से इसको फेंट लिया है। सारे इसके लम्स जो है ना ख़त्म हो जाने चाहिए। तो इस तरह से आपको अच्छे से इसको मिक्स करना है, एक भी लम्स नहीं रहना चाहिए। तो अब आप देख सकते हो मैंने दो मिनट तक इसको मिक्स किया, सारे लम्स ख़त्म हो चुके हैं। अब आप इसकी लेयर देखिए, लेयर क्या इस तरह से आनी चाहिए, बिल्कुल से बढ़िया। तो अब हम इसे लगभग 10 मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ देते हैं। और दूसरी तरफ देखिए मैंने चाशनी तैयार की हुई है। एक कप शुगर के अंदर मैंने एक कप पानी डाल करके चाशनी को तैयार कर लिया और उसके बाद मैंने इसके अंदर डाल दिया है थोड़े केसर के धागे। अब चाशनी को साइड में रख देते हैं और 10 मिनट हो चुके हैं तो बैटर को चेक कर लेते हैं। अब बैटर की कंसिस्टेंसी आप देखिए, देखिए इस तरह का बैटर होना चाहिए। जब आप मालपुए बना रहे हो तो आपको कोई बेकिंग सोडे की ज़रूरत नहीं होगी, आपको कोई भी मिल्क पाउडर की ज़रूरत नहीं होगी। बस आपको गाढ़ी सी जो मलाई है ना, जो ये आप स्पून देख रहे हो, इसी स्पून से दो स्पून आप मलाई डाल दीजिए, बस आपके मालपुए तो गजब के बनेंगे। तो इस तरह से देखिए हल्का नॉर्मल गैस का फ्लेम कर लिया है। पहले ऑयल को अच्छे से गर्म किया और उसके बाद में फ्लेम को स्लो कर दिया और स्लो होने के बाद में मैंने मालपुए डाल दिए। बस मालपुए आपको स्पून से डालने हैं, ये अपने आप शेप में आ जाते हैं। जैसे ही आप कढ़ाई को थोड़ा सा हिलाएंगे ना तो बस ये हिल भी जाएंगे।
चिपकते भी नहीं है बिल्कुल भी। ये बात ध्यान रखना आप, एकदम से हाई फ्लेम पे मत डालना, वरना डालते ही जल जाएँगे। तो इसलिए पहले थोड़ा सा ऑयल को या घी में आप बना रहे हो तो उसको गर्म कर लेना, उसके बाद में फ्लेम को एकदम स्लो कर लेना, क्योंकि जो तेल है ना थोड़ा ठंडा हो जाना चाहिए, एकदम हाई फ्लेम नहीं होना चाहिए। उसके बाद में जैसे ये दो से तीन मिनट में अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाते हैं तो सीधा चाशनी में डाल देंगे। तो इस तरह से हम ये जो एक से दो मिनट में चाशनी पी करके तैयार हो जाते हैं, तो आप इन्हें निकाल लीजिएगा। चाशनी बस हल्की चिपचिपी जैसे गुलाब जामुन की चाशनी होती है ना, वैसे ही चाशनी तैयार करनी है। और इसी तरह से हम अपने सारे जो है ना मालपुए बना लेते हैं। आप देख सकते हो कितने बढ़िया बने हैं। और आज तो घर में सबकी बस लॉटरी लग गई जैसे मालपुए खाने को मिले ना, तो कई बार बच्चे बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं और होने भी चाहिए। बारिश का मौसम है, बहुत ही अच्छी बारिश हो रही है यहाँ पे, तो क्यों ना मालपुए बनाए जाए। तो मैंने मालपुए बनाए, आप भी इसी ट्रिक से बनाइएगा, बहुत ही अच्छे मालपुए बनेंगे। चाहे तो आप एक चुटकी हल्का सा एक पिंच के लगभग नमक डाल सकते हैं, सॉल्ट से भी अच्छा इसका टेस्ट आता है। मैंने नहीं डाला था, शायद मैं भूल गई होंगी, तो आप डाल सकते हैं। और इलायची पाउडर भी आप डाल सकते हैं, मैंने नहीं डाला था। मैंने केसर के धागे डाल दिए थे, तो इसका टेस्ट वैसे बहुत बढ़िया आया। आपको मैं क्या बताऊँ कि बहुत अच्छा टेस्ट आया इसका। आप ज़रूर बनाइएगा, ट्राई कीजिएगा, बहुत अच्छे बनते हैं। नॉर्मल गेहूं के आटे से बनाए जा सकते हैं। और कलर तो आप देख सकते हो कितना प्यारा यूनिक सा कलर आया है, और खाने में तो बहुत टेस्टी है। मैंने मैंने खुद इसको टेस्ट कर लिया है, बहुत ही अच्छे बने। तो आप भी बारिश के मौसम में इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बारिश के मौसम में तो लाजवाब लगते हैं, गजब के। तो दोस्तों कैसी लगी आज की हमारी रेसिपी? वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करके ये बताना कि आपने जब ये मालपुए बनाए तो आपके मालपुए कैसे बने। बहुत ही फैंटास्टिक बने हमारे तो, एकदम से जूस के जैसे, इस टेस्ट में भी बहुत अच्छे। तो वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Thank you.